तो इस वक्त की बहुत बड़ी खबर BCCI ने पूरी सेलेक्शन कमेटी को निकाल दिया है पूरी सेलेक्शन कमेटी जो टीम इंडिया की थी जिसकी अगवाई कर रहे थे चेतन शर्मा जी शुनील जोशी भी इस टीम का इसा थे पूरी सेलेक्शन कमेटी को खत्म कर दिया गया है नए टेंडर्स को नए कंटेंडर्स को अप्लाए करने के लिए सेलेक्टर्स की पोस्ट के लिए टीटवंटी वर्ल्ड कप में टीम इंडिया का परदेशन शर्मनाक राव जिसके बाद यह जो नहीं बीसिस चाहिए आपकी जिसके अध्यक्ष रोजर भी नहीं है सचेव ज जान में रखते होएं मुझरिमों को सजा देनी शुरू हो चुकी है लेकिन इसी के साथ सथ एक सवाल यह उठता है कि क्या यह सेलेक्टर्स वहाँ पर जाकर मैच केल रहे थे खिलाडियों पर भी क्या गाज गिरेगी क्या बीसिस यह ने सेलेक्टर्स को बाहर करके एक मैसि सब्सक्राइब नौ बच चुके हैं भारती समयनुसार मैं समय दुबई में तो यहां पर साड़े साथ बजे तो भारती समयनुसार नौ बजे एक मेल आया और मेल में बंपोड़ते हुए बीसी चैने सभी चैन करताओं को थेंक्यू कर दिया और वैसे यह लग भी राता कि जब पिछली जो सेलेक्शन कमेटी हुई मीटिंग हुई जिसमें चार्टी में चुनी गए इसमें पूछा भी किया तक चेतन जी से क्या यह आपकी आखरी मीटिंग है तो उसमें उन्होंने कुछ नहीं कहा था लेकिन मेसीजिस क्लियर थे अगर इंडियन टीम जीती तो ए सब्सक्राइब करना होगा खेलाडियों को अपके अकेले नहीं मैंने का सूर वार आपके खेलाडी ही थे झाल झाल झाल